कि नमस्कार क्लास 6 एक्सरसाइस 3.3 का प्रशन नंबर 4 हम कर रहे हैं और यह प्रशन 4 यह है कि हम इस संख्या का 11 से डिविजिबिल्टी टेस्ट चेक करें तो मैं यह संख्या एक बार फिर से लिख रहा हूं 10824 अब आपने मेरे पुडाने वीडियो में 11 का यह नंबर लिंडिया दूसरा चोड़़ दिया इसकी तीसरे के साफंद भ्रशन चोट्था चोड़ कर इसकी पांच्वे के साफंद कर तो अब जो नंबर आपके पास है है उसे हम पहले लिख लेते हैं हमारे पास आया है 1 अगला नमबर आया है 8 इनको प्लस करना है और 8 से अगला नमबर आया है 4 इन सब को प्लस कर दो 8-4-12-13 दूसरी तरफ देखेंगे पहला नमबर हो चुका दूसरा नमबर लेंगे तीसरा छोड़ देंगे इसका चोथे के साथ pair करेंगे, छेटवा है नहीं, तो दूसरी तरफ जो हमारे पास संख्याएं आई है, वो आई है, जीरो प्लस दो, तो जीरो में दो प्लस किया, तो हमारे पास आगया, दो, अब ये तो असान है ना बच्चो, ये आपने पहले भी सिखा हुआ है, अब जो अगल तो हमारे पास आगया है, ग्यारा, अब ग्यारा का डिविजिबिल्टी टेस्ट ये था, यदि ये माइनस करने से जो संख्या आ रही है, ये जो संख्या माइनस करने से आ रही है, यदि यह है, जीरो है, या ग्यारा है, या ग्यारा के पहाड़े में आती है, तो यह पूरा नमबर 11 से भी भाजे होगा तो यह पूरा नमबर 11 से divisible होगा अब देखे यहाँ 11 आया तो हम लिखेंगे इसका मतलब क्या है कि 10824 is divisible by 11 यदि यहाँ 0 भी ना आता 11 भी नाता 11 का पहाड़ा भी नाता तो हम क्या लिखते इस नमबर is not divisible by 11 तो बच्चा मैंने इस चैनल में कोशन 4 के दो भाग किये हैं A भाग और B भाग जो कि आप मेरे वीडियो में देख सकते हैं इसके बाकी भाग आप खुड ट्राई कीजिए अगर आप इन दो भागों को अच्छे से देखेंगे और समझेंगे तो बाकी भाग बड़ी सरलता से आपसे हल हो जाएंगे आशा करता हूँ इस वीडियो के जरीए आपने 11 से डिविजिट की सीखी होगी यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा आपको ये समझ आया इंपोर्टेंट ये है कि आपको समझ आये यदि आपको ये समझ आया तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक जरूर कीज़ेगा जब आप लाइक करते हैं तो मुझे ये प्रेरना मिलते कि मैं और मेनत से वीडियो बनाओ धन्यवाद बच्चो थैंक यू गद्बस्ट